दीपावली पर सुख सम्रद्धी के लिए देवी लक्षमी की पूजा की जाती है पूजा के लिए देवी लक्षमी के अनीक तस्वीरें बाजार में उपलब्ध हैं लेकिन उनमें से किस तस्वीर की पूजा से क्या फाइदा या नुकसान हो सकता है ये सब ही लोग नहीं जानते आईए जानते हैं दिवाली पर देवी लक्षमी की कैसी तस्वीर की पूजा करनी चाहिए और उसका क्या फाइदा हो सकता है धनलाव और मनोकामना पूर्ती के लिए देवी लक्षमी की ऐसी तस्वीर की पूजा करनी चाहिए जिसमें वे भगवान विश्णू के साथ गरुड पर सवार हों यदि घर में देवी लक्षमी की तस्वीर लगाना हो तो ऐसी लगाएं जिसमें वो बैठी वी अवस्था में हों जिस फोटो में देवी लक्षमी खड़ी हों ऐसी फोटो घर में रखने से बचना चाहिए जिस फोटो में देवी लक्षमी भगवान विश्णू के पैरों की ओर बैठी हो ऐसी तस्वीर घर में रखने से सुख सम्रद्धी बनी रहती है धन समपत्ती के लिए देवी लक्षमी की ऐसी तस्वीर की पूजा करें जिसमें वे धन के देवता कुवेर के साथ हो जिस फोटो में देवी लक्षमी के साथ गनेश और सरस्वती भी हो ऐसी तस्वीर पूजा के लिए सर्वस्रेश्ट होती है गज लक्षमी यानि हाती पर बैठी देवी लक्षमी की तस्वीर की पूजा शुब मानी जाती है देवी लक्षमी की ऐसी तस्वीर की पूजा न करें जिसमें वे उल्लू पर सवार हों ऐसी तस्वीर पूजा के लिए शुब नहीं मानी जाती इससे नुकसान होने की संभावना अधिक होती है झाल